नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो North Korea और South Korea है, इनके बीच जो युद्ध है उसका इतिहास क्या है, अभी ये चर्चा में क्यों आया है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और इन दोनों के साथ साथ जो North Korea और जैसे आप सुनते आ रहे हैं अमेरिका भी बहुत ज़्यादा लगता है North Korea के ऊपर। अमेरिका ने तो बहुत सारे सैंक्शन इसके ऊपर लगा रखे हैं। इवन अमेरिका तो ये कहता है कि अगर कोई भी देश North Korea के साथ व्यापार करेगा तो वो हमारे साथ दुश्मनी मोल ले लेगा। इतने ज़्यादा सैंक्शन लगा दिए अमेरिका ने, तो इसके पीछे रीज़न क्या है? इनके जो युद्ध एक तरीके से कभी शुरू हुआ था 1950 में युद्ध हुआ था, आपको जानकर हैरानी होगी वो युद्ध आज तक समाप्त नहीं हुआ है। हाँ, भले ही सीज फायर है, लेकिन एक ऑफिशियल कभी इन्होंने कहा नहीं कि हमारे जो बीच युद्ध हुआ था 1950 में वो शांत हो गया या फिर हमने वो खत्म कर दिया, कभी वो ऑफिशियली इन्होंने अनाउंस नहीं किया। तो जो युद्ध था उसका इतिहास क्या है, या फिर कहें कि North Korea और South Korea का ही इतिहास क्या है, ये कब ये देश बने थे, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अभी ये मुद्दा न्यूज में क्यों आया North Korea versus South Korea का? तो क्या हुआ, North Korea तो देखा ऐसे काम करता ही रहता है कि ये अपने आप को मेन हाईलाइट में रखता ही है कि कोई देश या फिर कहेंगे कि दुनिया के जो बाकी के जो देश हैं वो इसको भूल ना जाए, सबकी नज़रों में बना रहता है। तो North Korea ने क्या किया कि दक्षिण कोरिया के साथ जो अपनी सीमा जो साझा कर रहा है उसके साथ अपने 12 जो लड़ाकू विमान थे वो उड़ा दिए। वो उड़ाए तो इसके जवाब में ऑब्वियसली दक्षिण कोरिया चुप तो बैठेगा नहीं, चुप बैठेगा तो ऑब्वियसली इसको ऐसा समझा जाएगा कि नॉर्थ कोरिया South Korea कुछ कर ही नहीं सकता। तो South Korea ने क्या किया, उसको अपने 30 सैन्य विमानों को उतारना पड़ा। और Korean Peninsula में तनाव तेजी से बढ़ रहा है क्योंकि उत्तर कोरिया ने अभी हाल ही के अंदर मिसाइल जो टेस्ट किए उसके कारण South Korea, America, even Japan, ये सब जो है वो यहाँ पर एक तरीके से ऐसे समझिए परेशान होकर बैठे हैं सिर्फ और सिर्फ North Korea की वजह से। अब थोड़ा सा हम इतिहास में जाने से पहले एक बार ये देख लेते हैं कि दोनों देश कहाँ पर बसे हुए हैं। देखिए, ये चीन हो गया यहाँ पर, ये North Korea हो गया। North Korea का थोड़ा ज़्यादा क्षेत्र आता है as compare to South Korea के। इन दोनों देशों को जो अलग करती है वो एक 38 पैरेलल लाइन है। काफ़ी बार एग्जाम में, वन डे एग्जाम में ये चीज़ें पूछ ली जाती हैं। तो ये नॉर्थ और North Korea हो गया, इसकी राजधानी यहाँ पर आपको पता है प्योंगयांग होगी, और ये सियोल जो है वो South Korea की राजधानी हो गई। अब इन दोनों का इतिहास भी हम जानेंगे, उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो कॉन्फ्लिक्ट है उसकी उत्पत्ति के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, इस संघर्ष की जो जड़ें हैं, मतलब कि North Korea और South Korea के बीच में जो लड़ाई है वो एक तरीके से युद्ध है। 1910 से लेकर 1945 का जो जापान ने Korea का जो अधिग्रहण कर रखा था, मतलब एक चीज समझिए, ये जो जापानी जो लोग थे, जापानी जो पीपल थे, वो Korea को एक तरीके से, Korea को या चीन को इन एरिया के ऊपर वो खेती करने के लिए आया करते थे। क्योंकि आपको पता है जो जापान ये रहा, जो जापान का जो एरिया है वो एक पहाड़ी एरिया है, यहाँ पर कहीं समतल आपको जमीन नहीं मिलेगी। तो यहाँ के जो लोग हैं वो यहाँ आए हुए थे इन दोनों, या फिर कहें कि ये Korean Peninsula ही हुआ करता था, कोई North Korea South Korea नहीं हुआ करता था वो 1948 से पहले। तो यहाँ पर जब ये आए हुए थे तो आपको पता है उस वक्त 1945 की बात आ रही है, ये देखिए 1910 से 1945 के बीच। तो 1945 में आपको पता है कि जैसे युद्ध हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान जापान के ऊपर हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर बम, परमाणु बम गिराए गए अमेरिका के द्वारा। तो जो जापानी जो लोग थे, जो अलग-अलग देशों में या फिर अलग-अलग कॉन्टिनेंट में जो मतलब कि अपने आसपास के एरिया में बसे हुए थे, वो वापस अपने देश आ गए। तो यहाँ पर जो इन्होंने Korea के ऊपर जो अधिग्रहण कर रखा था, ये इसको भी खाली करके आ गए थे। अब जैसे ये खाली करके आए तो जो मित्र राष्ट्र थे, जो अलाइड फोर्सेस थी, उन्होंने एक याल्टा सम्मेलन किया 1945 में, और उस याल्टा सम्मेलन में कहा कि Korea पर चार शक्ति ट्रस्टीशिप स्थापित करने की सहमति हुई, मतलब कि कैसे इसको आगे बढ़ाएंगे, कैसे इसके ऊपर शासन किया जाएगा, ये सब बातें हुई थी याल्टा सम्मेलन के अंदर। लेकिन उधर यूएसएसआर तो भैया खुंदस खा के इस बात से बैठा था कि भैया तुमने बिना पूछे हमसे परमाणु टेस्ट कर दिया, हमको बताया नहीं, हम तुम्हारे साथ थे। तो यूएसएसआर एक तरीके से समझिए कोल्ड वॉर स्टार्ट हो चुका था अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में, और एक तरीके से यूएसएसआर और अमेरिका की जो विचारधारा थी वो भी कहीं ना कहीं इनके संघर्ष का कारण बनी थी। तो यूएसएसआर ने क्या किया, Korea पर आक्रमण कर दिया। आक्रमण करने के कारण इसके उत्तरी हिस्से पर तो अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया और दक्षिणी हिस्से पर अमेरिका के जो है वो उसके अंडर आ गया था। अब दोनों देशों को एक तरीके से कैसे अलग किया गया, 38वीं पैरेलल लाइन के द्वारा, जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाई। आज भी इन दोनों देशों के बीच में कहा जाए कि कौन सी रेखा जो है इन दोनों देशों को अलग करती है, तो 38 पैरेलल लाइन जो है वो इन दोनों को अलग करती है। 1948 के अंदर Korea गणराज्य, जिसे South Korea कहते हैं, और Democratic People's Republic of Korea यानी जिसे North Korea कहते हैं, उसकी स्थापना हुई 1948 के अंदर। जैसा कि दोनों देशों ने क्षेत्रीय और वैचारिक रूप से अपनी पहुंच बढ़ाने की बहुत कोशिश की, और इससे क्या हुआ, दोनों देशों के बीच में युद्ध होना स्टार्ट हो गया था। अब विचारधारा की लड़ाई एक तरीके से ऐसे कह सकते हैं, यूएसएसआर कम्युनिज्म के लिए जाना जाता है, तो अब आप देखेंगे North Korea में किस तरीके की विचारधारा चलती है। वहीं जो अमेरिका है वो डेमोक्रेसी को ज़्यादा प्रमोट करता हुआ आपको नजर आता है, तो आप देखेंगे South Korea में आप लोगों को किस तरीके का आपको भी माहौल देखने को मिलता है। अब लड़ाई जो स्टार्ट हुई 25 जून 1950 को, क्या हुआ, उत्तर कोरिया ने यूएसएसआर और एक तरीके से ऐसे समझिए चीन भी इसके साथ था, तो इनके समर्थन में इन्होंने हमला कर दिया South Korea के ऊपर। अब South Korea के ऊपर जब इन्होंने हमला किया तो काफी ज्यादा जो एरिया था South Korea का वो अपने अंडर ले लिया। अब बदले में ऑब्वियसली अमेरिका तो चुप बैठने वाला था नहीं, क्योंकि भाई उसने जो है एक तरीके से South Korea के ऊपर अपना नियंत्रण कर रखा था। तो South Korea को बचाने के लिए या फिर अपनी इज्जत बचाने के लिए अमेरिका ने क्या किया, संयुक्त राष्ट्र बल को इसमें उतार दिया, यानी कि जो यूएन जो फोर्सेज है उनको यहाँ पर जवाबी कार्रवाई के लिए उतार दिया। अब 1951 में देखिए 1950 की बात है, 25 जून 1950, तो 1951 में क्या हुआ, डगलस मैकआर्थर के नेतृत्व में अमेरिकी सेना ने क्या किया, जो 38 पैरेलल लाइन जो मैंने आप लोगों को दिखाई ना, उसको भी ये पार कर गए, उत्तर कोरिया के अंदर ये घुस गए। और यहाँ पर एक तरीके से 1951 में अमेरिका को आगे बढ़ने से रोकने के लिए क्या कहा गया कि भैया शांति वार्ता शुरू कर देते हैं, ठीक है, आप हम बैठकर आपस में बैठकर बातें कर लेते हैं, ये सब चीजें हो गई। और भारत सभी प्रमुख हितधारकों, भाई जानेंगे कि भारत का क्या इसके अंदर स्टैंड था, तो भारत ने क्या किया, जो अमेरिका, यूएसएसआर, चीन, ये जो सभी इसके अंदर शामिल थे, कोरियाई प्रायद्वीप में शांति वार्ता को सक्रिय रूप से शामिल रहा। 1952 में कोरिया पर भारतीय प्रस्ताव को यूएन के अंदर अपनाया गया। अमेरिका हमेशा भारत ने एक तरीके से नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट को समर्थन दिया है कि भैया हम किसी के साथ नहीं है, अगर आप किसी भी दो देशों के बीच में लड़ाई हो रही है तो वो आराम से शांति से बैठकर बात करिए, बातचीत से ही सब चीजें हल की जाएंगी। हमें हमेशा भारत ने इस चीज को सपोर्ट किया। अब 27 जुलाई 1953 को संयुक्त राष्ट्र कमान कोरियाई पीपल्स आर्मी और चीन चीनी पीपल्स वॉलंटियर के बीच में एक समझौता होता है, एक एग्रीमेंट होता है, जिसे कोरियाई युद्ध विराम समझौता कहा जाता है। अब इस समझौते में ध्यान से सुनना, देखिए इसने शांति संधि के बिना ही, मतलब कि कोई शांति नहीं हुई, हमने युद्ध समाप्त नहीं किया, एक तरीके से युद्ध विराम का नेतृत्व कर दिया, यानी कहा कि सीज फायर एक बार रोक देते हैं, लेकिन इसको ऑफिशियली नहीं बोला गया, यानी कि एक तरीके से समझें इस प्रकार जो युद्ध हुआ, यानी कि बिना शांति संधि के, इसके ऐसे समझा जाएगा इसको बिना आधिकारिक तौर पर इसको कभी समाप्त किया ही नहीं किया। और इसने क्या किया, एक कोरियाई असैन्यीकृत जोन यानी कि कोरियन डीमिलिटराइज्ड जोन, इसकी स्थापना कर दी, इसको बना दिया। अभी आप लोगों को बताऊंगा कि डीमिलिटराइज जोन क्या होता है। एक तरीके से मैं अभी आपको दिखाई देता हूं, ये देखिए, ये डीएमजेड डीमिलिटराइजेशन जोन हो गया आपके सामने। ये दोनों देशों के बीच में एक ऐसी लाइन है जहां पर कोई मिलिट्री नहीं है, एक तरीके से खाली एरिया ऐसा समझ लीजिए, जहां पर एरिया नहीं है, मतलब कोई भी नहीं है, तो डीमिलिटराइजेशन जोन हो गया ये दोनों देशों का, दोनों देशों के बीच में। अब इसकी स्थापना हो गई।
दिसंबर 1991 के अंदर उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया ने एक और समझौता कर लिया। उस समझौते के तहत यह था कि भाई कोई भी एक दूसरे के ऊपर आक्रामकता, आक्रामकता से, एक दूसरे के ऊपर एग्रेशन से एक दूसरे के ऊपर हमला ना करे, इसलिए इन दोनों देशों ने इसके ऊपर भी साइन किए। 1991 की बात है। लेकिन आज की डेट में आप देखते हैं तो किस तरीके से इन सब चीजों को तोड़ दिया गया है। 1991 का जो समझौता था अब उकसाने के ऊपर ही आया हुआ है North Korea South Korea को। तो अब यहाँ पर आगे जाने तो हम अमेरिका North Korea के बीच में अब संघर्ष जो है उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, कोल्ड वॉर का टाइम स्टार्ट हो चुका था। चीन और रूस जो है वो उत्तर कोरिया को समर्थन कर रहे थे, North Korea का समर्थन कर रहे थे। अब जो North Korea जो है इनके समर्थन से अपनी जो परमाणु शक्ति है उसको तेजी से बढ़ाया जा रहा था। अब इस पर इसको बढ़ाने का क्या रीजन था, देखिए अब North Korea ने कभी एक संधि के ऊपर साइन किए थे, उस संधि का नाम था एनपीटी यानी नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी यानी अप्रसार संधि। ये 2003 में North Korea इसके पीछे इससे हट गया था। अब ये क्या थी एनपीटी क्या थी कि भाई इसमें बोला गया था कि North Korea जो है परमाणु शक्ति को बढ़ाएगा नहीं, परमाणु पावर को नहीं लेगा, परमाणु के ऊपर कोई हथियार नहीं बनाएगा, एक तरीके से परमाणु का प्रसार नहीं कर सकता है, प्रसार मतलब कि उसको बढ़ा नहीं सकते तुम। तो इसको इन्होंने तोड़ दिया North Korea वालों ने। अब तोड़ कैसे रहा था, क्योंकि भैया इसको रूस और चीन का समर्थन था, रूस ऑब्वियसली कोल्ड वॉर के अंदर तो कूदा ही हुआ था। भाई एक तरीके से कोल्ड वॉर का मतलब है कि सामने से नहीं आना, अब सीधा डायरेक्ट युद्ध हो जाए तो बात ही खत्म। भाई रू ये यहाँ यूएस था, यहाँ रूस था, तो दोनों तो एक दूसरे से सामने से आ नहीं सकते थे क्योंकि दोनों महाशक्तियां हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ भाई, एक दूसरे के किसी दूसरे देश के, या फिर कहें कि होता है ना कि हम बात करते हैं कि किसी के दूसरे के कंधे के ऊपर बंदूक रख के चला देना, तो दोनों देश यही कर रहे थे, कंधा किसी का यूज यूज कर रहे थे और एक दूसरे के ऊपर गोलियां चलाने के ऊपर लगे हुए थे। ये इसे कहते हैं कोल्ड वॉर। अब यहां पर क्या हुआ, इसके जवाब में अमेरिका ने 2 मार्च 2017 में ये तो अपनी बात मतलब क्या कर रहा था North Korea, जैसे किम जोंग यून हो गया आज की जो जो वर्तमान जो वहां के नेता हैं यानी करता धरता वही है, तो उन्होंने क्या किया भैया परमाणु मिसाइल परीक्षण में बहुत ज्यादा वृद्धि कर रखी है। आए दिन वो कोई ना कोई मिसाइल रिसर्च करते ही रहते हैं, टेस्टिंग करते ही रहते हैं। तो अब अमेरिका ने क्या किया भाई, भाई दक्षिण कोरिया का तो इन्होंने ठेका ही उठा रखा है, इन्होंने क्या किया दक्षिण कोरिया में थाड, थाड बोले तो terminal high altitude area defence, एक तरीके से एक ऐसा ऐसा सिस्टम है ये कि अगर किसी देश की मिसाइल अगर South Korea के ऊपर आ रही है तो इस मिसाइल को आसमान में ही खत्म कर देगा ये वाला सिस्टम, काफी एडवांस है।
एस फोर हंड्रेड हमने ले रखा है रूस से। ये काफी ज्यादा चर्चा में रहा था कि भारत जो है वो ये भी सिस्टम जो है वो परचेज करेगा अमेरिका से, लेकिन हमने ये ना लेकर रूस से एस फोर हंड्रेड जो है वो लिया है। वो एस फोर हंड्रेड कहा जाता है, इस थार्ड से भी काफी ज्यादा बढ़िया इक्विपमेंट है या फिर कहीं बढ़िया सिस्टम है। खैर इसके ऊपर हम फिर कभी चर्चा करेंगे, आगे आते हैं। तो उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच जो एक तरीके से क्षेत्रीय संघर्ष अमेरिका और उत्तर कोरिया के बीच भी तकरार में बदल गया। मतलब स्टार्ट हुआ था दक्षिण कोरिया यानी South Korea versus North Korea. भाई अमेरिका को तो ऑब्वियसली इसके अंदर कूदना पड़ा। अब North Korea और अमेरिका भी एक तरीके से दोनों वर्सेस में आ चुके थे। उत्तर कोरिया के साथ संबंध सुधारने के राजनयिक प्रयासों की विफलता के बाद अमेरिका ने उस पर प्रतिबंध लगा दिए। ऑब्वियसली आपको पता है जैसे कि आ, कोई क्या नाम था, डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप जो थे उसके प्रेसिडेंट थे अमेरिका के, तो वो North Korea के जो प्रेसिडेंट थे किम जोंग उनसे मिलने भी गए थे, लेकिन कोई बात बनी नहीं इन दोनों देशों के बीच में। उत्तर कोरिया द्वारा आक्रामकता की हालिया कार्रवाई के ऊपर हम बात करें तो देखिए हाल ही में के वर्षों में उत्तर कोरिया ने, North Korea ने अपने जो परमाणु भंडार है इनको बढ़ा दिया, परमाणु कार्यक्रम है इसको और ज्यादा गति दे दी इन्होंने, अपनी जो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है उससे बाहर निकल आया। इससे कई बार जो है इन्होंने क्या किया, परमाणु परीक्षण कर दिए। एक तरीके से देखें तो इन्होंने कितनी ज्यादा एग्रेशन अपना रखी है। और उत्तर कोरिया के बढ़ते मिसाइल दुस्साहस को देखते हुए अमेरिका ने, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, दक्षिण कोरिया के अंदर उन्होंने क्या किया, थाड तैनात कर दिया, यानी कि जो terminal high altitude area defence है इसको तैनात कर दिया। उत्तर कोरिया ने हाल ही में एक कैसोंग एक एरिया है दोनों ही देशों के बीच अंतर कोरियाई संपर्क कार्यालय को ध्वस्त कर दिया। अब यानी एक बिल्डिंग ऐसी समझो, एक बिल्डिंग है उसको इन्होंने तोड़ दिया। 2018 में इसको बनाया गया था। औपचारिक राजनयिक संबंधों की अनुपस्थिति में इस कार्यालय से एक तरीके से एक वास्तविक दूतावास के रूप में कार्य किया था। दोनों देशों के बीच में सीधा संचार चैनल प्रदान करता था ये एरिया, लेकिन अब इसको भी तोड़ दिया गया। हाल ही में 2022 में उत्तर कोरिया ने रिकॉर्ड संख्या के अंदर मिसाइल परीक्षण कर डाले। इसने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण कर 2017 के बाद अपना पहला परमाणु परीक्षण विस्फोट करके तनाव और ज्यादा बढ़ा दिया इन्होंने। भाई साहब उत्तर कोरिया रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। अब देखिए उत्तर कोरिया की हालत तो वैसे बहुत ज्यादा खराब है, यहाँ पर खाने के लाले पड़े हुए हैं, क्योंकि जैसे कोरोना आया था, कोरोना के बाद तो इनकी बहुत ज्यादा बुरी हालत हो गई, लेकिन बावजूद इसके ये भाई साहब रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। अब इनके पास एक तरीके से कहा जाए तो कह रहे हैं कि हमारे पास लुटने को तो कुछ है नहीं, हम तो दूसरे को और ले डूबेंगे, ये वाली बात हो गई है। अब बात करें भारत के साथ इनके कैसे संबंध है, भारत की स्थिति के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए भारत लगातार उत्तर कोरिया के जो परमाणु और मिसाइल परीक्षणों का विरोध तो करता है, लेकिन हालांकि इस पे जो प्रतिबंध लगाए हैं उसको लेकर हम हमेशा न्यूट्रल बने रहे हैं, हमारा कोई इसके ऊपर जवाब नहीं नहीं रहा।
इससे पहले कोरियाई जो युद्ध हुआ था 1950 से उन्नीस सौ तिरपन, भारत ने दोनों जो युद्धरत जो देश हैं उनके बीच मध्य हस्तारी, हस्ता, हस्ताक्षरित संघर्ष विराम समझौते में एक प्रमुख भूमिका भी निभाई थी। यूएन के अंदर हमने जो प्रस्ताव पारित किया था। अब उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को लेकर हमारे जो रिलेशन उनके बारे में बात कर लेते हैं। मई 2015 में दक्षिण कोरिया के साथ द्विपक्षीय संबंधों को विशेष यानी स्पेशल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में बदल दिया गया। अब इससे क्या मतलब हुआ? देखिए, दक्षिण कोरिया की एक नीति है, दक्षिण कोरिया देश ने जो South Korea ने अपने यहाँ पर एक पॉलिसी चला रखी है, साउथ पॉलिसी। उस पॉलिसी के अंदर भारत को बहुत ज्यादा प्रमुखता दी जाती है, जिसके तहत दोनों देशों के बीच में जो वर्तमान जो रिलेशन है उसमें और ज्यादा इंक्रीमेंट हो सके, उसको और ज्यादा विस्तार किया जा सके। और इसी तरह से भारत ने भी भारत की जो ईस्ट एक्ट ईस्ट पॉलिसी जो है, भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी चला रखी है और उस पॉलिसी के अंदर दक्षिण कोरिया को बहुत ज्यादा एक तरीके से प्रमुखता दे रखी है। अब इससे क्या होगा, जो इकोनॉमिक जो सहयोग है, जो कल्चर रिलेशन है, उनको बढ़ावा मिलेगा। एशिया प्रशांत के देशों के देशों के साथ रणनीतिक संबंध विकसित करना, इन सब चीजों को बढ़ावा मिलेगा। और इसके साथ साथ North Korea की अगर हम बात करें भारत के रिलेशन के साथ, तो भारत के 47 ईयर जो है वो एक हो गए हैं, मतलब उत्तर कोरिया के साथ राजनयिक संबंध हमारे। हमने जो है गुट निरपेक्ष आंदोलन यानी कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, हमने हमेशा इसका समर्थन किया। हम किसी के ग्रुप में नहीं बैठेंगे भाई साहब, ये बात बोली गई है। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, कोविड के कारण जैसे आप लोगों को पता है North Korea की हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। तो अब उनको इन सब चीजों के, भाई किसी को अग्रेशन दिखा रहा है, ये मिसाइल टेस्ट कर रहा है, इन सब चीजों को कम करने, कम करना चाहिए और अपने देश में जो अर्थव्यवस्था उसको मजबूत करने पर ध्यान देना चाहिए, खासकर जब वो महामारी की चपेट में आया हुआ। इसके अलावा कुछ मुद्दों पर तो देखिए उत्तर कोरिया, अमेरिका, दक्षिण कोरिया, जापान, ये जो Korean Peninsula के ऊपर जैसे ही इनके इंटरेस्ट आते हैं या फिर और भी जो देश हैं जो Korean Peninsula से प्रभावित होते हैं, उन सबको बैठकर अपनी बातचीत जो है वो आगे बढ़ानी चाहिए। और इससे भारत कोरियाई प्रायद्वीप में शांति सुरक्षा को बढ़ावा देने में एक रचनात्मक भूमिका निभाने को भी तैयार होगा। अब उत्तर कोरिया के नेतृत्व में भारत की भागीदारी जारी रखने में ऑब्वियसली भारत को भी कहीं ना कहीं इससे लाभ ही हो सकता है, यानी कि अगर सब चीजें सही होती हैं तो ऑब्वियसली सबको लाभ ही होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको जो ये हिस्ट्री है North Korea और South Korea के बीच में ये समझ में आ गई होगी, ये जो तनाव जो बढ़ रहा है ये भी समझ में आ गया होगा। पीडीएफ के लिए फिर से आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो मुझे कैसे बताएंगे, तो ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ये सब चीज़ें जो है मुझे बता सकते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई है। और एक सबसे बढ़िया तरीका है, कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, कमेंट सेक्शन में भी लिखकर। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.